हेलो एवरीवन, मैं doctor Mukesh Kumar, medical superintendent, Brahmananda Narayana multi speciality hospital Jamshedpur से आज आपकी तरफ हम लोग मुखातिब हो रहे हैं और आज हम Diabetes पे चर्चा करेंगे और जो कॉमन क्वेश्चंस लोगों के दिमाग में रहता है कि Diabetes हो जाने पे हम क्या करें, क्या जीवन शैली में बदलाव हम करें, कौन कौन सी दवाइयाँ खाएं। Diabetes हो जाने पे कई तरह की आशंकाओं से लोगों का मन घिर जाता है और नॉर्मल लाइफ Diabetes के साथ कैसे जिएं, इस पे भी हम परिचर्चा करेंगे। हमारे साथ हैं doctor Kalyan Kumar, he is M D medicine और Diabetes पे काफ़ी अच्छा खासा इनका अनुभव है, तो उस अनुभव को भी हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे और एक काफ़ी फ्रूटफुल इंफॉर्मेशन जो कॉमन आदमी के दिमाग में रहता है कि हम क्या खाएं, एक्सरसाइज कौन सी करें, दवाइयाँ कौन सी लें, insulin से जो डर है उस डर पे भी चर्चा करेंगे। तो Diabetes के बारे में हम पहली बार ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये बीमारी क्या है और इसमें प्रकार कितने होते हैं। डॉक्टर कल्याण।
Diabetes मुख्य रूप से जिसे हम लोग मधुमेह कहते हैं, खून में अगर blood sugar level अगर पर्टिकुलर लेवल से अगर ज़्यादा चला जाता है, fasting more than one twenty six और post prandial more than two hundred, और उसके साथ क्लासिकल कुछ लक्षण मिल रहा है जैसे कि पॉलीयूरिया, बार बार प्यास लगना, आ, या या फिर पॉलीफेजिया या पॉलीडिप्सिया। तो बार बार प्यास लगना, बार बार पेशाब लगना और बार बार भूख लगना, ये तीनों लक्षण जो हैं क्लासिकल हैं Diabetes के लिए, जिसको हम लोग ट्रायड ऑफ Diabetes बोलते हैं। और इसके साथ अगर blood sugar का लेवल अगर हमारे पर्टिकुलर टारगेट लेवल से अगर जाता है तो हम लोग उस तरह के पेशेंट को क्लासीफाई करते हैं Diabetes में। मुख्य रूप से Diabetes के चार प्रकार के Diabetes हैं, type one diabetes, type two diabetes, और इसके अलावा कुछ कुछ और Diabetes हैं जिसको हम लोग maturity onset diabetes of the young कहते हैं, और जेस्टेशनल Diabetes भी उन्हीं में से एक अन्य प्रकार के Diabetes हैं जो कि प्रेग्नेंट लेडीज़ में हम लोगों ने इनकाउंटर करते हैं।
सो, हमने देखा कि जो मेन Diabetes है वो मुख्यतः दो प्रकार के हैं, जो टाइप वन और टाइप टू, और अन्य प्रकार के कुछ स्पेशल किस्म के Diabetes हैं जो Diabetes इंसिपिडस या गेस्टेशनल Diabetes हैं हमारे साथ, लेकिन इनकी मात्रा काफ़ी कम है, मतलब इनके रोगी काफ़ी कम है। तो हमारा फोकस मेन जो रहेगा वो टाइप वन Diabetes पे रहेगा और type two Diabetes पे रहेगा, because ये इन्हीं इन्हीं रोगों का प्रिवलेंस ज़्यादा है और ये रोगी ज़्यादा पाए जाते हैं। तो पहले चर्चा के भाग में हम टाइप वन Diabetes के बारे में डिस्कशन करेंगे कि ये आखिर क्या है और किनको अपना शिकार बनाता है और स्पेसिफिक इसका इलाज क्या है। तो डॉक्टर कल्याण, टाइप वन जो Diabetes है वो बेसिकली किस एज ग्रुप के लोगों को होता है और इस इसमें क्या क्या सावधानियां वो बरतें, क्या फ्रीक्वेंसी रहेगी उनको अपने डॉक्टर से या डायबिटोलॉजिस्ट से कंसल्टेशन कैसे करना होगा और ट्रीटमेंट का जो प्रोटोकॉल है या प्लान है उस पर भी एक संक्षिप्त हमें जानकारी दें।
जी, आ, जैसा कि डॉक्टर मुकेश ने कहा कि मुख्य रूप से टाइप वन और टाइप टू Diabetes है, ये जो कि बिल्कुल सही है। हमारे जो डेली ओ पी डी विजिट्स में और एनकाउंटर जो होते हैं पेशेंट्स, उसमें टाइप वन और टाइप टू Diabetes के ही मिलते हैं। तो जो टाइप वन Diabetes जो है ये यंग पॉपुलेशन में मिलते हैं और जिसे हम लोग पहले जेनेटिक ओरिएंटे ओरिएंटेशन का Diabetes हम लोग कहते थे, जो ऑटो इम्यून मीडिएटेड होता है, जो कि जन्म से ही जिसमें Diabetes के का कारण कहा जाता है। और इस तरह का जो Diabetes होता है यंग पॉपुलेशन में होता है और फैमिली में हिस्ट्री रहता है, बहुत पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री रहेगा, मदर या फादर में फैमिली हिस्ट्री हिस्ट्री रहेगा Diabetes का। और जो लक्षण है इसमें भी उसी तरह से रहेगा, वेट लॉस हो जाना या फिर पेशेंट को जो बार बार पेशाब लगना, बार बार भूख लगना और बार बार प्यास लगना। वेट लॉस भी बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम्स है पेशेंट में। और अगर हम लोग को इस तरह का young population less than twenty year old में अगर पेशेंट मिलते हैं जो क्लासिकल Diabetes के साइन सिम्टम्स के साथ आते हैं और जिसमें पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री है, तो हम लोग उसमें टाइप वन Diabetes को एक्सक्लूड करना चाहते हैं। जो दूसरा Diabetes है टाइप टू Diabetes, जो कि ज़्यादा कॉमन है। टाइप टू Diabetes जो है ओबेसिटी रिलेटेड Diabetes है, जो कि एल्डरली पर्सन में मिलते हैं, more than forty year old, more than fifty year old patient में। और ये Diabetes जो होते हैं सेंट्रल ओबेसिटी के कारण ज़्यादातर पाया जाता है। जो पेट का जो मोटापा है, पेट का मोटापा ये डाउन रेगुलेशन करता है insulin का, insulin रिसेप्टर्स हमारे काम करने बंद कर देते हैं और जिसके कारण हमारा टाइप टू Diabetes होता है। इलाज में जो हम लोग दो बात का ध्यान रखते हैं टाइप वन और टाइप टू Diabetes में। टाइप वन में पूरी तरह से insulin का ही काम रहता है, क्योंकि उसमें insulin का डेवलपमेंट होता ही नहीं, insulin बनता ही नहीं, एब्सोल्यूट insulin डेफिशिएंसी जो टाइप वन Diabetes में है। और टाइप टू Diabetes है उसमें डाउन रेगुलेशन हो जाता है, जो रिसेप्टर जो हमारे insulin जिस रिसेप्टर के थ्रू काम करके और शुगर का जो मेटाबॉलिज्म करेंगे, ग्लूकोज का जो मेटाबॉलिज्म करेंगे, वो रिसेप्टर डाउन रेगुलेशन हो जाता है, जिसके कारण टाइप टू Diabetes होता है। तो टाइप टू Diabetes में जो ट्रीटमेंट पॉइंट ऑफ व्यू में यही सिग्निफिकेंस है कि इसमें हम लोग ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट, जो हम लोग दवाइयाँ हैं, जो रेगुलर मेडिसिन हैं, उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और Long standing diabetes, type two diabetes में हमें insulin का भी इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन as compare to type one diabetes, type two diabetes में ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट का डेफिनेट और सिग्निफिकेंट रोल है।
Thank you doctor Kalyan. एक काफ़ी बृहत और Diabetes टाइप वन और टू के बारे में काफ़ी बृहत इन्होंने चर्चा किया। तो मुझे लगता है कि आप लोग को ये बात समझ में आ गया होगा कि टाइप वन और टाइप टू में बेसिक अंतर यही है कि टाइप वन में insulin बॉडी के अंदर बन ही नहीं रहा है और टाइप टू में insulin बन रहा है बट वो उसके रिसेप्टर ख़राब है इसलिए काम नहीं कर रहे हैं और मरीज का sugar level बढ़ते जा रहा है। तो टाइप वन Diabetes में पेशेंट को बेसिकली हम लोग ट्रीट कर रहे हैं insulin उसको दो टाइम तीन time according to body weight और उसका जो हैबिट है उसके अनुसार से हम लोग उसको प्लान करके insulin दे देते हैं। लेकिन टाइप टू में क्या है, चूँकि रिसेप्टर काम नहीं कर रहे हैं तो हम कुछ ऐसे ओरल एजेंट्स का यूज करते हैं जो जिनका मोड ऑफ एक्शन अलग अलग होता है और एक कंबाइंड मीन्स मेडिकेशन बना के और पेशेंट के नीड बेस्ड वो मेडिकेशन हम डॉक्टर्स उनको प्रिस्क्राइब करते हैं, जिससे कि उनका दैनिक दिनचर्या ना बिगड़े और उनको ड्रग लेने में या दवाई खाने में उनको सुविधा हो। तो Diabetes का इलाज हम ये नहीं कहेंगे कि एकदम मतलब दवाइयाँ अगर हैं तो खानी ही चाहिए, लेकिन हाँ Diabetes के इलाज में दो जो पहलू हैं जो जिनका काफ़ी ही अच्छा रोल है, पहला है डाइट और दूसरा है एक्सरसाइज। तो ये जो दो पार्ट है डॉक्टर कल्याण, जैसे कि यंग पेशेंट्स हम किसी को पहली बार कहते हैं कि okay you become diabetic from today because your आपका जो sugar level है वो ज़्यादा बढ़ा हुआ है और आपको आज से दवाइयाँ खानी चाहिए। तो दवाइयों के साथ साथ हम उन्हें कुछ खान पान संबंधी सलाह भी देते हैं और सलाह के साथ कुछ एक्सरसाइज या फिजिकल स्ट्रेंथ के बारे में भी बात करते हैं। तो ये कैसे हेल्प करती हैं मरीजों को?
जी, आ, बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। Diabetes में आ, सिर्फ insulin या ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट इनका रोल के अलावा जो डाइटरी मैनेजमेंट है और जो एक्सरसाइज थेरेपी, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। डाइटरी मैनेजमेंट है जिसमें आपको क्वालिटी और क्वांटिटी ऑफ डाइट जो है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका थ्रू आउट the day आपका एक blood sugar level को एक अप्रोप्रिएट लेवल में रखना है। तो क्वालिटी ऑफ डाइट है जिसमें आपको, आप सभी लोग जानते हैं कि हाँ, इसमें मीठा नहीं खाना है, इसमें घी नहीं हम लोग खा सकते हैं, चीनी या चीनी से बना हुआ कोई भी पदार्थ लेना हानिकारक है। तो ये मुख्य रूप से पांच चीज़ का हम लोग परहेज करते हैं: घी, चीनी, आलू, मक्खन, मलाई। घी, चीनी, आलू, मक्खन, मलाई। ये क्वालिटी ऑफ डाइट में आपको समझना है कि ये डाइट हमको बेसिकली ये सब डाइट पे हमको ध्यान देना है, ये सब डाइट से परहेज करना है। जहाँ तक क्वांटिटी ऑफ डाइट का बात है तो क्वांटिटी ऑफ डाइट फिक्स है, टू थाउजेंड किलो कैलोरीज हम लोग को ट्वेंटी फोर आवर्स में लेना है और इसको हम लोग डिवाइड कर दिए हैं, दो रोटी, दो रोटी, दो रोटी, दो रोटी दिन का, दो रोटी दोपहर का, दो रोटी रात का। और इसके साथ साथ आप जो है डाइट में अपना हरा साग सब्जी रख सकते हैं, इसके इसके अलावा आप दाल रख सकते हैं, प्लेंटी ऑफ सैलेड। सैलेड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है क्योंकि सैलेड जो है ये भी फाइबर जो है आपको ग्लूकोज कंट्रोल में एक मैकेनिज्म से काम करती है और शुगर को चेक करती है। इसके अलावा जो एक्सरसाइज थेरेपी है, एक्सरसाइज थेरेपी बहुत इंपॉर्टेंट है Diabetes में, जो कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये शुगर का कंट्रोल करता है। तो at least thirty minute exercise चाहिए आपको, अकॉर्डिंग टू your age आप प्लान कर सकते हैं आपको कौन सा एक्सरसाइज सूट करता है। सबसे जो सबसे सिंपल है वो है ब्रिस्क वॉक। तो ब्रिस्क वॉकिंग थर्टी मिनट आपको करना है और ये ब्रिस्क वॉकिंग आपको इंश्योर करेगा कि आपका जो दवा है और आपका शुगर जो स्टेटस है वो एक नॉर्मल लेवल में through out the day maintain रहे। तो एक्सरसाइज थेरेपी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और ये डायरेक्टली ग्लूकोज अपटेक कराता है सेल्स से, और कहीं ना कहीं ये हम हमें डोज टाइट्रेशन में और एडिशनल डोज को लेने से चेक करता है। इसीलिए डाइटरी थेरेपी और एक्सरसाइज थेरेपी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है apart from the medical management. तो हमें तीन बात पे ध्यान देना है, जो नियमित रूप से दवा लें, अगर आप insulin पे हैं तो नियमित रूप से insulin लें, sugar level चेक करें, डाइटरी थेरेपी में quality of diet, quantity of diet दोनों पे बैलेंस रखें, और थर्ड जो है exercise therapy which is thirty minute exercise. अगर आप कर सकते हैं थर्टी मिनट एक्सरसाइज आपको करना चाहिए, और किसी भी एज के लिए सबसे बेस्ट है ब्रिस्क वॉकिंग, तो थर्टी मिनट ब्रिस्क वॉक आप करें।
तो हमने अभी देखा कि हमें केवल मेडिसिन से ही काम नहीं चलेगा, हमको अपना मेडिकेशन जारी रखते हुए एक तो अपने खान पान पे विशेष ध्यान देना पड़ेगा चूँकि हमें Diabetes है, और दूसरा ये है कि हमें एक्सरसाइज या ब्रिस्क वॉक, योगा जो आप अपने योगा इंस्ट्रक्टर से according to your means requirement आप निर्धारित कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा रोल है और इनको भी साथ में लेना हो करना पड़ेगा आपको। तो तीन पहलू हैं जो हमने अभी आप लोगों से शेयर किया। एक Diabetes का मैनेजमेंट जिसमें हमने दवाइयों के बारे में बताया, दूसरा है कि हमने बताया कि डाइट का भी उतना ही इम्पोर्टेंस है, और तीसरा हम लोग ने फिजिकल फिटनेस या योगा या आपका ब्रिस्क वॉक। तो ये तीनों मिला के ही आपका जो शुगर होगा वो नियंत्रित होगा। तीनों में से अगर एक भी मिसिंग है तो आप समझ लीजिए कि आपका शुगर नियंत्रण काफ़ी कठिनाई से हो पाएगा। अब हम बात करते हैं कि Diabetes के बारे में कई तरह की चीज़ें हैं जो आप लोगों को जनरली पेपर के माध्यम से या सोशल मीडिया से या अलग अलग तरह के प्रचार माध्यमों से प्राप्त होता है। क्या Diabetes को जड़ से ख़त्म किया जा सकता है? पहला क्वेश्चन। दूसरा, क्या कुछ ऐसे आयुर्वेदिक दवाइयाँ मार्केट में उपलब्ध हैं, क्या वो उतनी ही सेफ हैं? क्योंकि ये क्वेश्चंस बार बार लोगों के दिमाग में आते हैं कि शुगर को जड़ से ख़त्म करें, ये दवाई खाएं तीन महीने, या फिर कुछ ऐसे प्रचार के माध्यमों से लोगों को जानकारी मिलती है कि इसको जड़ से भी ख़त्म किया जा सकता है। और हमारे देश में बहुत सारे चिकित्सा पद्धति उपलब्ध हैं, उसमें होम्योपैथिक है, होम्योपैथी, आयुर्वेदिक और सारे नेचुरोपैथी, बहुत सारी पैथीज हैं। तो क्या कोई ऐसी पैथी या कोई ऐसा रोग मीन्स दवाई या मेडिसिन अभी तक उपलब्ध है जिससे कि Diabetes को जड़ से ख़त्म कर दिया जाए? डॉक्टर कल्याण।
जी, बहुत इम्पॉर्टेंट और बहुत ग्राउंड लेवल का ये क्वेश्चन है, जिसमें बहुत सारे पेशेंट इस भ्रम में रहते हैं और इस माइंडसेट में रहते हैं कि Diabetes किस तरह से जड़ से ख़त्म करना है। लेकिन हमारा जो लिटरेचर है, एलोपैथिक जो लिटरेचर है, इसमें Diabetes आप जड़ से ख़त्म नहीं कर सकते। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, आपका insulin बन नहीं रहा है या फिर अगर बन रहा है तो वो काम नहीं कर रहा है। तो जो बेसिक मैकेनिज्म है वो ऑनगोइंग प्रोसेस है और वो वो एब्सोल्यूट प्रोसेस है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं। Diabetes का मैनेजमेंट जो है आपको लाइफ लॉन्ग लेना होगा, प्रॉपर फॉलोअप में रहना होगा और बहुत पॉजिटिव तरीके से आपको आगे बढ़ना होगा। और ऐसा नहीं है कि Diabetes के साथ हमेशा कॉम्प्लिकेशंस होना ही है, ऐसा नहीं है। आ, आ, बहुत लोग हैं जो कि more than twenty years, twenty five years से Diabetes के दवा ले रहे हैं, लेकिन पूरी तरह से कॉम्प्लिकेशंस फ्री हैं और बहुत अच्छा कंट्रोल है। बहुत सारा उतार चढ़ाव आता है Diabetes में, जहाँ पे कभी कभी sugar level बहुत डाउन हो जाता है, हाइपोग्लाइसेमिक स्टेट में आता है, तो हम लोग टेम्परेरीली थोड़ा दिन के लिए दवा को होल्ड करते हैं और पेशेंट को बोलते हैं कि वॉच करें, तीन दिन चार दिन तक सिम्टम्स को वॉच करें, sugar level को चेक करें, लेकिन ये ये ज़रूर समझें कि आपको ये फिर से रीस्टार्ट करना है। तो इस तरह का जो भी सिचुएशन आता है उसको आपको अकॉर्डिंगली डील करना है, लेकिन आपको नियमित रूप से और रेगुलर आपको दवाई लेना है, लाइफ लॉन्ग लेना है। कोई भी किसी भी तरह का कुछ कंफ्यूजन है, किसी भी तरह का अगर आपको भ्रम है तो आप डॉक्टर से आकर क्लियर करें। और ऐसा हमारा सोसाइटी में एक मिथ है कि एक बार अगर किसी को Diabetes का दवा चल गया तो फिर वो ज़िंदगी भर वो उसको दवा लेना पड़ेगा और वो इस भ्रम के कारण ही उस दवा को नहीं लेता है। तो ये बात तो फैक्ट है, Diabetes जो है अगर आपको चल रहा है तो आपको लाइफ लॉन्ग लेना पड़ेगा, लेकिन आ, आपको आ, अगर रेगुलर आप फॉलोअप में रह रहे हैं तो आपको कॉम्प्लिकेशंस फ्री रह सकते हैं। एक स्टेज है Diabetes का जहाँ प्री Diabetes एक स्टेज है, जहाँ पे जहाँ पर हम लोग दवा को नहीं देते हैं, जहाँ पे हम लोग सिर्फ एक्सरसाइज और Diabetes डाइटरी थेरेपी से काम करते हैं। तो उसको कन्फ्यूज़न वहाँ से नहीं होना है कि हाँ प्री डायबिटिक स्टेज से कंफ्यूज नहीं होना है। तो प्री प्री डायबिटिक जो स्टेज है उसमें कुछ मॉडिफिकेशन होता है मैनेजमेंट प्लान में। लेकिन अगर आप ओवर Diabetes हैं, फ्रैंक Diabetes है, तो आपको रेगुलर रूप से दवा लेना है, चाहे लो डोज ले या कॉम्बिनेशन डोज ले, लेकिन आपको रेगुलर रूप से लेना है और आपको फॉलोअप में रहना है।
तो हमने अभी देखा कि अभी तक ऐसी कोई मेडिसिन या थेरेपी उपलब्ध नहीं है जो Diabetes को जड़ से ख़त्म कर दे। दूसरी पहलू की तरफ हम बढ़ेंगे कि Diabetes से जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं बॉडी में, जो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं और इसमें है उन दोनों को हम समझने की कोशिश करेंगे आप और आप लोगों को भी थोड़ी सी इस पे जानकारी मिलेगी। ये दो मुख्य कॉम्प्लिकेशन है। एक पहले को कहते हैं हम लोग माइक्रोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशन और दूसरे को कहते हैं मैक्रोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशन। तो जो लॉन्ग स्टैंडिंग Diabetes के पेशेंट हैं या जो ऐसे मरीज जिनका sugar level कंट्रोल नहीं रहता है, तो वैसे ही मरीजों को ये इन दो प्रकार के मैक्रोवैस्कुलर और माइक्रोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशन होने के खतरे रहते हैं। तो डॉक्टर कल्याण हमें ये बताएं कि माइक्रोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशन कौन कौन से मरीजों को सामना करना पड़ सकता है जिनके Diabetes कंट्रोल नहीं है, और मैक्रोवैस्कुलर कौन सा इवेंट है जिसके चलते मरीज जो Diabetes के मरीज हैं जनरली उससे ग्रस्त हो जाते हैं आगे चल के।
जी, बहुत अच्छा आ, सवाल है। इसमें एक्चुअली इसमें आ, समझने वाली ये बात है कि हम जो भी ट्रीटमेंट कर रहे हैं Diabetes का, वो इस कॉम्प्लिकेशंस से प्रिवेंट करने के लिए ही कर रहे हैं Diabetes का ट्रीटमेंट। तो आपको समझना ज़रूरी है कि आखिर ये इलाज जो हम कर रहे हैं किस लिए कर रहे हैं। ये इलाज हम लोग इसीलिए कर रहे हैं ताकि हम शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म Diabetes के जो कॉम्प्लिकेशंस है उससे बचें। जो जैसा कि डॉक्टर मुकेश ने कहा, लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस है Diabetes में, जिनका फाइव टू टेन इयर्स से अगर ज़्यादा का Diabetes है तो उसमें लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। मैक्रोवैस्कुलर जो कि बड़ा नली को इन्वॉल्व करता है और माइक्रोवास्कुलर जो कि पतले नली को इन्वॉल्व करता है। तो माइक्रोवैस्कुलर में जनरली न्यूरोपैथी, रेटिनोपैथी और नेफ्रोपैथी, ये तीन चीज़ होते हैं जिसमें आँख का इन्वॉल्वमेंट होता है और पेशेंट को देखने में परेशानी होता है। आँख के पीछे जो है पर्दा पर्दा पे बहुत बार नियोवैस्कुलराइजेशन हो जाता है और बहुत सारा उसमें एडिमेटस चेंजेस होता है, मैकुलर चेंजेस होते हैं और पेशेंट को विज़न लॉस हो जाता है। तो रेटिनोपैथी बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस है, इसीलिए Diabetes में आपको एक बार साल में आपको ज़रूर चेकअप कराना चाहिए, अपना आई चेकअप कराना चाहिए, फंडोस्कोपी कराना चाहिए। दूसरा कॉम्प्लिकेशंस है डायबिटिक नेफ्रोपैथी। नेफ्रोपैथी जिसको हम लोग किडनी का इन्वॉल्वमेंट बोलते हैं, तो किडनी का इन्वॉल्वमेंट और आँख का इन्वॉल्वमेंट दोनों साथ साथ चलता है। किडनी का इन्वॉल्वमेंट जो है नेफ्रोपैथी, इसमें पेशेंट हमारे पास आते हैं, पैर फूल जाता है और पेशेंट को एडवांस्ड स्टेजेस ऑफ Diabetes में उनको फ्रैंक क्रॉनिक किडनी डिजीज़ का कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि आपको लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस में नेफ्रोपैथी का इन्वॉल्वमेंट नहीं हो। अगर आप टाइट blood sugar कंट्रोल कर रहे हैं और प्रॉपर फॉलोअप में हैं तो ये कॉम्प्लिकेशन से हम लोग बच सकते हैं। तीसरा कॉम्प्लिकेशंस है, बहुत कॉमन कॉम्प्लिकेशंस है न्यूरोपैथी, जिसमें कि आपको हाथ पैर में झुंझुनाहट और जलने का सेंसेशन आता है। बहुत सारे पेशेंट आते हैं हमारे पास जिनको पूरा पैर, जो soles of of their feet, वो उनका जो तलवा है वो जलता रहता है और हाथ जो है पूरी तरह से बर्निंग सेंसेशन होता है, जलन होता है, झुंझुनाहट होता है, जिसको हम लोग प्रिकिंग सेंसेशन भी बोलते हैं। तो ये सारा सिम्टम्स जो है Diabetes का लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस में आते हैं। ये सारा कॉम्प्लिकेशंस को ध्यान में रखते हुए हम लोग प्रॉपर फॉलोअप करते हैं, जिसमें हम लोग इनका चेकअप करते हैं कि ये कॉम्प्लिकेशंस कहीं आ तो नहीं रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारे अदर कॉम्प्लिकेशंस है डायबिटी में Diabetes में, जैसे स्ट्रोक का होना, जैसे कि हार्ट अटैक होना, कोरोनरी आर्टरी वेसल्स का इन्वॉल्वमेंट होना, तो ये सब भी, इन सब का भी रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है Diabetes में। तो आपको अकॉर्डिंगली अपना फॉलोअप करना है और जो भी कॉम्प्लिकेशंस आ रहा है रिस्पेक्टिव डिपार्टमेंट में मिल करके डॉक्टर से कंसल्ट करके उसको डायग्नोज कराना है। डायबिटिक फुट और डायबिटिक गैंग्रीन जो पेरिफेरल आर्टरी डिजीज़ का इन्वॉल्वमेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही कॉमन कॉम्प्लिकेशंस है Diabetes में, जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि पेशेंट का जो पैर, एक तरफ का जो पैर है, फुट है, वो पूरी घाव हो गया, वहाँ पे अगर वो ट्रॉफिक अल्सर्स हो गए हैं, पेशेंट सुन्न हो गया, वहाँ पे पेशेंट को पता नहीं चल रहा है कि छूने से या पेन, ये सब लॉस हो जाता है, जिसके कारण पेशेंट को पेशेंट को ट्रॉफिक अल्सर्स हो जाते हैं। लॉन्ग स्टैंडिंग अगर ये अननेग्लेक्टेड रहे, ट्रॉफिक अल्सर्स गैंग्रीन डेवलप कर जाते हैं, जिसमें हम लोग को एम्पुटेशन कराना पड़ता है, पेशेंट का पैर का कट कटने का भी नौबत आ जाता है। तो ये सब लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस है जिसमें हम लोग को ध्यान देना है, मैक्रोवैस्कुलर और माइक्रोवैस्कुलर। कुछ कुछ शॉर्ट टर्म कॉम्प्लिकेशंस भी हैं, अक्यूट कॉम्प्लिकेशंस हैं Diabetes के, जैसे कि डायबिटिक कीटोएसिडोसिस, जिसमें अचानक से शुगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, more than five hundred, more than six hundred blood sugar. Patient हमारे पास आते हैं, बेहोश बेहोशी की अवस्था में आते हैं और हम लोग डायग्नोज करके और इनको अकॉर्डिंगली ट्रीट करते हैं और अब रिवर्सिबल कंडीशन है ये, तो ये सब भी हम लोग को ध्यान रखना है, अक्यूट कॉम्प्लिकेशंस और क्रॉनिक कॉम्प्लिकेशंस ऑफ Diabetes.
अभी हमने देखा कि जो भी कॉम्प्लिकेशंस हैं लॉन्ग स्टैंडिंग Diabetes पेशेंट्स के लिए, जो उन्हें बेसिकली उस पर ध्यान देना होगा। और हम लोग विस्तृत रूप से जान पाए आज की कौन कौन से ऐसे कॉम्प्लिकेशन हैं जो हम अगर sugar level को नियंत्रित करें तो इनके होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। आजकल जैसे अगर ग्लोबल बर्डन की बात करें तो इंडिया का डायबिटिक बर्डन जो है वो लगभग सात करोड़ से आठ करोड़ लोगों के ऊपर मीन्स डायग्नोस्ड केस हैं हमारे कंट्री में। तो ये एक बहुत बड़ी संख्या है Diabetes मरीजों की पूरे इंडिया में। और हम लोगों को ये भी पता है कि बहुत सारे ऐसे मरीज हैं जिनका आ, मतलब उनको आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाया है अभी तक, किसी ने उनको टेस्ट ही नहीं किया है कि उनको शुगर है भी। तो अनआइडेंटिफाइड केसेस भी इंडिया में काफ़ी हैं। जो आइडेंटिफाइड केसेस हैं उनकी संख्या लगभग सात से आठ करोड़ है हमारे देश में। तो एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन है आठ करोड़ का, जो Diabetes के विभिन्न प्रकार के Diabetes से वो गुजर रहा है। Diabetes के पेशेंट्स जो भी हैं उनको कुछ और चीज़ों पे ध्यान देना रहता है, जैसे साथ में उनको कहीं ब्लड प्रेशर होता है, साथ में उनका जो जिसको हम लोग बोलते हैं कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, डिसलिपिडेमिया, ये भी साथ साथ में पाया जाता है ऐसे पेशेंट्स के जो Diabetes के पेशेंट हैं उनमें। तो मुख्य जो गोल रहता है एक ट्रीटिंग फिजिशियन का, उनका एक होलिस्टिक अप्रोच रहता है जिसमें न केवल शुगर को कंट्रोल करना, उनके ब्लड प्रेशर लेवल को भी कंट्रोल करके रखना, उनके लिपिड्स या कोलेस्ट्रॉल जिसमें गुड कोलेस्ट्रॉल और बैड कोलेस्ट्रॉल है, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उनको रोक के रखना या उनको एक गिवन मार्जिनल कट ऑफ तक लाके और उस कट ऑफ के बीच में ही उनका टारगेट होता है। तो आजकल का जो Diabetes का ट्रीटमेंट है वो टेलर मेड है। मीन्स एक हमारे पास चालीस साल का पेशेंट आएगा, उसका हम जो ट्रीटमेंट प्लान करेंगे according to his age, habits and goal, ये तीन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम उनको वैसे मेडिसिन देते हैं। अगर एक साठ साल के आदमी आता है हमारे पास, उसको Diabetes है, तो फिर हम उसके लिए अलग से स्पेशलाइज उसके लिए दवाइयाँ मीन्स चूज करके देते हैं। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे न्यू ड्रग्स जो अवेलेबल आए हैं मार्केट में, और insulin के बारे में चर्चा करेंगे कि क्या ऐसा कोई insulin है जो एक बार लगाने से छः दिन तक काम करे, ऐसा कोई insulin है जो एक बार लगाने से एक में। ये न्यू इनोवेशंस जो Diabetes में दवाइयों के न्यू इनोवेशंस आए हैं उस पर डॉक्टर कल्याण कुछ हमें बताएं।
बहुत बर्निंग क्वेश्चन है ये, आज का बहुत बर्निंग डिस्कशन है जिसमें डॉक्टर मुकेश ने कहा न्यूअर मोडालिटीज़ इन Diabetes. तो Diabetes में हमारे पास दिन प्रतिदिन बहुत सारे नए मेडिसिन्स आ रहे हैं, ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट्स आ रहे हैं जो पहले क्लासिक क्लासिकल हम लोग एजेंट यूज़ कर रहे थे, मेटफॉर्मिन, बिगुआनाइड्स वगैरह यूज़ कर रहे थे, सल्फोनाइल यूरियाज यूज़ कर रहे थे, थायाजोलिडीन डायोन इनहिबिटर्स यूज़ कर रहे थे। इसके अलावा अभी हमारे पास जो न्यू मॉलिक्यूल्स हैं, D P P four inhibitors आ रहे हैं जो बहुत अच्छा कंट्रोल जिनका माना जाता है, जो कि किडनी पे और बाकी हाइपोग्लाइसीमिया पे इनका असर काफ़ी अच्छा रहता है ये, और शुगर कंट्रोल भी इन पे काफ़ी अच्छा हम लोगों ने देखा है। इसके अलावा कुछ नए मॉलिक्यूल्स हैं S G L T two inhibitors, और ये सारे जो नए मॉलिक्यूल हैं ये अपना रोल काफ़ी डिफाइन कर रहे हैं और इनमें बहुत सारा जो हम लोग पहले इनकाउंटर करते थे साइड इफ़ेक्ट्स, वो सब साइड इफ़ेक्ट्स मिनिमल है। The only thing is कि कॉस्ट को हम लोग को देखना है, the cost cost जो है पेशेंट बियर करता है कि नहीं करता है। तो ये ओरल हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट में चार पांच एजेंट्स हैं जिसको हम लोग टाइट्रेट करके हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। दूसरी ओर है insulin, जिसके बारे में अलग अलग तरह का सामाजिक धारणा बना हुआ है, लेकिन insulin Diabetes के लिए एक मिरेकल ट्रीटमेंट है। और एक्सोजीनस insulin जो हम लोग देते हैं, अलग अलग प्रिपरेशन है, कुछ जो बारह घंटा पे का, के लिए काम करते हैं, कुछ चौबीस घंटा के लिए काम करते हैं, जो या फिर कुछ छः से आठ घंटा काम करते हैं। तो ये सब insulin का प्रिपरेशंस है जिसमें हम लोग कॉमनली हम लोग एक्ट्रापिड जो रेगुलर insulin है वो हम लोग इस्तेमाल करते हैं। कुछ लॉन्ग एक्टिंग insulin है जिसमें हम लोग ग्लार्जिन वगैरह का इस्तेमाल करते हैं जो चौबीस घंटा तक असर रहता है। तो हम लोग according to the type of patient और blood sugar का जो लेवल है उसके हिसाब से हम लोग सिलेक्ट करते हैं क्या पेशेंट को, और हम लोग अकॉर्डिंगली उनका insulin प्लान करते हैं। और न्यूअर मॉलिक्यूल्स में insulin में भी काफ़ी चेंजेस आ रहा है, कुछ कुछ नया insulin के मार्केट में जो कि वीक वीकली थेरेपी है जिसको हम लोग बहुत कॉमनली यूज़ नहीं करते हैं, owing to their high cost, extreme high cost. तो वीकली प्रिपरेशंस वाले भी insulin जो है अभी मार्केट में धीरे धीरे अब वो भी आ रहे हैं। लेकिन जो समझने वाली बात है कि insulin से डरने का बात नहीं है और उसे घबराने का बात नहीं है। insulin का बहुत अच्छा इफेक्ट रहता है शुगर कंट्रोल के लिए, और जो भी बॉडी में जो हीलिंग प्रोसेस है, खास करके जिनका जिनको आ, कोई वुंड है या किसी भी तरह का अगर सेप्टिक फोकस है, इलनेस है, तो एक कैटाबॉलिक इफेक्ट देता है और हीलिंग प्रोसेस में बहुत मदद करता है। तो insulin हम लोग शॉर्ट टर्म के लिए भी देते हैं, अगर पेशेंट इंडोर है, अगर पेशेंट को सेप्सिस है तो हम लोग insulin उस फॉर्म में भी देते हैं। और कुछ कुछ पेशेंट है जिसमें लॉन्ग स्टैंडिंग Diabetes है, ओरल हाइपोग्लाइसेमिक के जो मेरा मेडिसिन है वो अगर एग्जॉस्ट हो गया तो हम लोग insulin का वहाँ पे इंट्रोड्यूस करते हैं। तो सोसाइटी में जो ये मिथ है इसको अब समय समय आ गया कि इस मिथ से हम लोग ऊपर उठे और insulin को अपनाएं।
सो, देखा आप लोगों ने कि हम लोगों ने लगभग Diabetes के हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहूँगा, लेकिन बहुत सारे पहलुओं को आज की चर्चा में छुआ है। चौदह नवंबर को हम वर्ल्ड Diabetes डे मनाने जा रहे हैं और आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग एक्टिवली इसमें पार्टिसिपेट करें और अनआइडेंटिफाइड लोगों को आगे लाएं, उनका शुगर का चेक करवाएं, शुगर स्क्रीन करवाएं और उन्हें इस बीमारी के बारे में जागृत करें, जिससे कि Maximum number of patient early stage में डायग्नोस हो पाएँ और उनका संपूर्ण इलाज हो पाए। अन्यथा देखा गया है कि अनकंट्रोल Diabetes वाले मरीज जनरली चार से पाँच साल अगर दवाई नहीं लेंगे तो उनको कॉम्प्लिकेशन होने का खतरा हो जाता है। किसी को किडनी फेलियर हो जाता है, किसी को स्ट्रोक आ जाता है और किसी को हार्ट अटैक आने का संपूर्ण चांस रहता है। तो ऐसे में वर्ल्ड Diabetes डे चौदह नवंबर को मनाया जा रहा है और इस बार का थीम है नर्स एंड Diabetes. तो जो भी मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, चूँकि पूरी टीम काम करती है अस्पतालों में, डॉक्टर्स, नर्स, हाउसकीपिंग्स, अलग मेडिकल और टेक्निकल पर्सनल्स हैं, तो पूरी टीम जिम्मेदार होती है किसी भी चीज़ के ट्रीटमेंट के लिए। तो चौदह नवंबर को आप ऐसे मरीजों को आगे करें और लोगों को मोटिवेट करें Diabetes स्क्रीनिंग के लिए। धन्यवाद।
Thank you, thank you doctor Mukesh.